दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम ssc gd 2024 की physical की एक्सपेक्टेड cut off के बारे में बात करने वाले हैं। काफ़ी इंपॉर्टेंट वीडियो आपके लिए रहने वाली है, सो वीडियो को एंड तक आप जरूर देखिएगा। सो वीडियो स्टार्ट करने से पहले, यानी कि cut off पर जाने से पहले, हम कुछ बेसिक से क्वेश्चंस के ऊपर बात कर लेते हैं एक बार कि सबसे पहला क्वेश्चन है कि cut off जो है वो हाई क्यों जाएगी, कौन से ऐसे रीजन्स है जिनकी वजह से ऐसा लगता है कि 2024 की जो physical की cut off है वो यहाँ पर हाई आपको देखने को मिलेगी। सो सबसे पहला जो रीजन्स है वो है वैकेंसी को लेकर, ठीक है। सबसे पहला रीजन अगर मैं बोलता हूं वो वैकेंसी को लेकर कि जो प्रीवियस ईयर की जो वैकेंसी थी और उसके मुकाबले में जो इस बार की वैकेंसी है, तो आप मानकर चल सकते हो कि लगभग आधी मैं यहां पर मान के चलता हूं। सो इस वजह से वैकेंसी कम होने की वजह से और कंपटीशन ज्यादा होने की वजह से भी यहां पर एक पॉसिबिलिटी है कि आपकी जो cut off है वो आपको ज्यादा देखने को मिले। सेकेंड रीजन यहां पर है लेवल ऑफ एग्जाम, ठीक है, लेवल ऑफ एग्जाम। अब एग्जाम का जो लेवल था वो इस बार का बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट नहीं था। इस बार का जो लेवल था एग्जाम का वो मॉडरेट लेवल था। सो इसलिए हम कह सकते हैं कि as compare to previous year exam, this year जो एग्जाम था वो आपका मॉडरेट लेवल का या फिर आप कह सकते हो ईजी लेवल का, हल्के लेवल का था। इस वजह से भी एक पॉसिबिलिटी है कि इस बार आपको जो cut off है वो थोड़ी सी स्लाइटली ज़्यादा देखने को मिल सकती है। थर्ड यहाँ पर जो रीजन है वो है नेगेटिव मार्किंग का आपका, ठीक है। अब नेगेटिव मार्किंग जो थी वो आपकी वन फोर्थ से घटाकर कितनी कर दी गई, वन बाई एट यहां पर कर दी गई। सो इस वजह से भी जो इंपैक्ट है, जो नंबर है वो यहां पर ज्यादा बच्चों के अगर तुक्का भी लगाते हैं तो ज्यादा नंबर आने के यहां पर चांसेज हैं। इस वजह से भी जो स्कोर है वो यहां पर बढ़ेगा और इस वजह से भी लगता है कि जो cut off है वो आपके ऊपर जा सकती है, ज्यादा बढ़ सकती है, ठीक है। चलिए यहां पर ये तीन रीजन हो गए cut off हाई जाने के। नेक्स्ट अगर हम बात करते हैं कि cut off लो अगर जानी हो कि क्या भाई पिछली बार है उसके बराबर या फिर उससे हल्की सी लो रहे, उसके लिए क्या कुछ रीजंस है, तो उसका सिर्फ और सिर्फ एक रीजन है physical, ठीक है। उसका एक रीजन है physical पास, ठीक है ना, physical पास। अब physical पास को लेकर आप क्या कर सकते हैं, देखिए physical पास का क्या सीन है कि भाई इस बार मान लो गर्मी बहुत ज्यादा थी, आपको भी पता है टेम्परेचर बहुत ज्यादा है, अगर इस वजह से जो तैयारी है अगर वो प्रॉपर तरीके से नहीं हो पा रही है बच्चों की, और अब अगर जैसे तुरंत ही physical की डेट अनाउंस कर दी जाती है, सो इस वजह से अगर physical में बहुत अच्छी परफॉर्मेंस बच्चे नहीं दे पाते हैं, physical पास का जो रेशियो है अगर वो बिल्कुल स्लाइटली डाउन आ जाता है, सो सिर्फ और सिर्फ एक रीजन है कि आपकी cut off जो है उसके ऊपर कुछ ना कुछ इंपैक्ट आपको देखने को मिल सकता है। अदरवाइज यहां पर जो cut off है वो आपको हाई देखने को मिलेगी as compare to previous year, ठीक है। चलिए अब बात कर लेते हैं अपनी cut off को लेकर कि इस बार आपकी जो cut off है वो क्या कुछ रहने वाली है। सो देखिए यहां पर जो cut off मैं आपको बताने वाला हूं वो सिर्फ और सिर्फ ग्राउंड रीजन या फिर जनरल रीजन की आपको बताने वाला हूं। इसके अलावा जो बॉर्डर और नक्सल एरिया है उनकी वीडियो आपको कल मिल जाएगी, उसका डेटा तैयार हो रहा है। इसके अलावा जो फीमेल्स की जो कट ऑफ है वो भी आपको कल की ही वीडियो में मिल जाएगी, आपको आपके सभी रीजन्स के एक साथ ही मैं बना दूंगा, फीमेल्स की भी। सो आज सिर्फ हम जी रीजन का जो ग्राउंड रीजन आपका, उसी के ही कैंडिडेट्स की जो कट ऑफ है उनके बारे में यहाँ पर हम बात करने वाले हैं। सो सबसे पहले अगर हम बात करते हैं Assam को लेकर, सो Assam में अनरिजर्व की कट ऑफ आप मानकर चलिएगा 69 टू 70, दोनों में से कोई भी रह सकती है, 69 रह सकती है, 70 रह सकती है, इतनी आपकी अनरिजर्व की कट ऑफ आपको देखने को मिलेगी। इसके अलावा ईडब्ल्यूएस की अगर मैं बात करता हूं या फिर बाकी कैटेगरीज की मैं बात करता हूं Assam से लेकर, तो आप मानकर चलिए साठ इकसठ के आसपास, ठीक है, साठ इकसठ के आसपास सभी की, क्योंकि ये मैं आइडिया यहां पर आपको दे रहा हूं, साठ इकसठ के आसपास जितने भी रीजन्स हैं आपके, सॉरी जितनी भी कैटेगरीज हैं उनकी किसी की साठ, किसी की इकसठ, साठ इकसठ, इस तरह से ही आपको आपकी कट ऑफ देखने को मिलेगी। इसके बाद अगर हम बात कर लेते हैं पंजाब की, तो पंजाब में अनरिजर्व की कट ऑफ जाने वाली है 91 फॉर physical, 71 यहां पर जाने वाली है ईडब्ल्यूएस कैटेगरी की, 80 यहां पर जाने वाली है ओबीसी की, 79 यहां पर रहने वाली है आपकी एससी की, और सेम ही आप यहां पर मान लीजिए 79 ही आपकी रहने वाली है एसटी कैटेगरी की। इसके अलावा जम्मू एंड कश्मीर की अगर मैं बात करता हूं तो 87 यहां पर जाने के आसार हैं आपके अनरिजर्व कैटेगरी की, 72 यहां पर आपकी जा सकती है ईडब्ल्यूएस कैटेगरी की, इसके अलावा 62 यहां पर जा सकती है आपकी ओबीसी की, 80 यहां पर जा सकती है एससी की, और 61 आपको यहां पर देखने को मिल सकती है एसटी कैटेगरी की, ठीक है। अब आप जो ये वैकेंसी के अकॉर्डिंग आपकी जो ये, अ, अ, जो आपकी कट ऑफ है ये अप एंड डाउन आपको category wise देखने को यहां पर मिल रही है, ठीक है। चलिए गुजरात की अगर बात करते हैं तो 91 तक आपकी जा सकती है गुजरात की अनरिजर्व कैटेगरी के लिए, 70 यहां पर आपकी जा सकती है ईडब्ल्यूएस कैटेगरी के लिए, 81 आपको देखने को मिलेगी ओबीसी, और एससी कैटेगरी के लिए आपको देखने को मिल सकती है 79 या फिर 80 यहां पर, ठीक है। चलिए इसके बाद बात करते हैं ओडिशा की। ओडिशा की कट ऑफ कितनी जा सकती है तो 94, ठीक है, 94 आपको देखने को मिल सकती है अनरिजर्व कैटेगरी की, 90 जा सकती है ईडब्ल्यूएस की, 91 यहां पर जा सकती है ओबीसी की, 74 यहां पर जा सकती है एससी कैटेगरी की, और 74 या फिर 75 आपकी जा सकती है एसटी कैटेगरी के लिए। इसके बाद अगर हम बात करते हैं west bangal के लिए तो सेम 94 यहां पर जा सकती है अनरिजर्व कैटेगरी के लिए, 79 यहां पर जा सकती है ईडब्ल्यूएस के लिए, 84 जा सकती है ओबीसी की, 80 यहां पर जा सकती है आपकी एससी कैटेगरी के लिए, और यहां पर 89 से लेकर 91 के बीच में आपकी जा सकती है एसटी कैटेगरी के यहां पर, ठीक है। चलिए अब अगर, अगर हम बात करते हैं महाराष्ट्र को लेकर, सो महाराष्ट्र की जा सकती है अनरिजर्व की 100, ठीक है, 98 जा सकती है ईडब्ल्यूएस की, 98 ही यहां पर जा सकती है आपकी, आप मानकर चलिएगा ओबीसी की, 93।
एससी category की और 80 टू 81 यहाँ पर आपकी जा सकती है एसटी category की। इसके अलावा अगर हम बात करते हैं हिमाचल प्रदेश की तो 121, ठीक है, 121 जा सकती है अनरिजर्व की, 118 आपको देखने को मिल सकती है ईडब्ल्यूएस की, 115 आपको देखने को मिल सकती है ओबीसी की, 109 देखने को मिल सकती है आपको एससी category की और 113 आपको देखने को मिल सकती है एसटी category की, ठीक है। चलिए उसके बाद बात कर लेते हैं दिल्ली की। दिल्ली की जा सकती है 124 अनरिजर्व की, ठीक है, 114 जा सकती है ईडब्ल्यूएस category की, 119 जा सकती है ओबीसी की, 109 नंबर या फिर 110 नंबर आपकी जा सकती है एससी category की और सेम 109 नंबर आपकी यहां पर जा सकती है एसटी category की, ठीक है। इसके बाद अगर उत्तराखंड की बात करते हैं तो 126 126 जा सकती है अनरिजर्व category की, 116 नंबर यहां पर आपकी जा सकती है ईडब्ल्यूएस की, 121 आपकी जा सकती है ओबीसी की, 111 आपको देखने को मिल सकती है एससी category की और 110 नंबर जा सकती है 110 नंबर एसटी की या फिर 111 भी यहां पर जा सकती है आपकी, ठीक है। चलिए हरियाणा की अगर बात करते हैं तो 132, क्योंकि ये हॉट जोन के अंदर आते हैं, 132 अनरिजर्व की जा सकती है, 128 यहां पर जा सकती है आपकी ईडब्ल्यूएस की, 130 आपको देखने को मिल सकती है ओबीसी की, 118 आपको देखने को मिल सकती है एससी की और 108 आपको देखने को मिल सकती है यहां पर आ, आपकी आ, कौन सी category की, एसटी category की, ठीक है। चलिए भाई अब छत्तीसगढ़ की अगर हम बात करते हैं तो छत्तीसगढ़ के अंदर 100 नंबर जा सकती है आपकी अनरिजर्व की, 80 नंबर आपकी जा सकती है यहाँ पर ईडब्ल्यूएस की, अगेन 100 नंबर यहाँ पर आपको देखने को मिल सकती है ओबीसी की, 88 के लगभग जाएगी आपकी एससी की और 90 के लगभग आपकी जा सकती है एसटी category की, ठीक है। चलिए झारखंड की अगर हम बात करते हैं तो 113 नंबर, ठीक है भाई, 113 नंबर जा सकती है अनरिजर्व की, 100 नंबर यहां पर आपकी जा सकती है ईडब्ल्यूएस की, 108 जा सकती है ओबीसी की, 90 नंबर यहां पर जा सकती है एससी category की और 92 नंबर जा सकती है आपकी एसटी category की, ठीक है। चलिए राजस्थान की अगर मैं बात करता हूं तो 133 नंबर जा सकती है अनरिजर्व की, एक सौ उनतीस नंबर यहां पर आपकी जा सकती है ईडब्ल्यूएस की, 131 यहां पर रह सकती है आपकी ओबीसी की और 118 जा सकती है एससी और 110 जा सकती है एसटी कैंडिडेट्स की यहाँ पर, ठीक है। सो ये राजस्थान तक का हो गया भाई। मैं थोड़ा सा इसको मैं साफ कर देता हूँ क्योंकि हमारे जो, जो शब्द है वो यहाँ से टेढ़े जा चुके हैं, ठीक है, इसी वजह से स्पेस हमारी थोड़ी सी कम हो गई है, इसलिए मैं यहाँ से इनको साफ कर देता हूँ, ठीक है। राजस्थान तक का हमारा हो गया। अब हम बात करने वाले हैं राजस्थान के बाद बिहार की, ठीक है। अब बिहार की कितनी जाने वाली है, एक हमारी जाने वाली है किसकी? अनरिजर्व category की। 121 आपको देखने को मिल सकती है ईडब्ल्यूएस की, 123 देखने को मिल सकती है ओबीसी की, 104 देखने को मिल सकती है एससी और 115 तक जा सकती है एसटी कैंडिडेट्स की। इसके अलावा अगर बात करते हैं एमपी की तो 128 आपकी जा सकती है अनरिजर्व की, 120 जा सकती है ईडब्ल्यूएस की, 126 देखने को मिल सकती है आपको ओबीसी की, 113 तक जा सकती है एससी और इसके अलावा 105 नंबर तक जा सकती है एसटी कैंडिडेट्स की। ठीक है, चलिए यूपी की अगर हम बात करते हैं तो यूपी में 134 जा सकती है अनरिजर्व category की, 130 जा सकती है ईडब्ल्यूएस की, 132 यहां पर जा सकती है ओबीसी की, 120 जा सकती है एससी की और 110 यहां पर जा सकती है आपकी एसटी कैंडिडेट्स की। ठीक है, सो जितने भी आपके ग्राउंड रीजन थे उन सबकी category wise आपको मैंने यहां पर cut off बता दी है। ये एक एक्सपेक्टेड cut off है, इसको लेकर आप डिमोटिवेट मत होइएगा कि हो सकता है कि किसी बच्चे के नंबर, यहां पर मैंने 116 बताया, अगर हो सकता है उसके 114 नंबर हो, तो ये जो cut off मैंने आपको बताई है इसमें प्लस माइनस पांच नंबर आप लेकर जरूर चलिएगा। प्लस माइनस पांच नंबर तक आपका सिलेक्शन यहां पर हो सकता है, क्योंकि नॉर्मलाइजेशन वगैरह बहुत सारी चीजें होती है, किसी को क्या किस शिफ्ट में मिलता है, क्या फायदा मिलता है, उसी के बेस पर सब कुछ डिसाइड होता है। सो हो सकता है कि 114 वाला नंबर के भी सिलेक्शन हो जाए, या हो सकता है कि 113 नंबर या 12 नंबर वाले का भी यहां पर सिलेक्शन हो जाए। तो प्लस माइनस पांच का जो एरर है वो यहां पर आप लेकर चलिएगा। ये एक एक्सपेक्टेड cut off है, सिर्फ आपको आइडिया देने के लिए, ताकि आप कंफ्यूज ना हो और physical में फोकस्ड होकर अपनी यहां पर तैयारी आप कर सको। ठीक है, सो कल की वीडियो में आपको बॉर्डर एरिया, नक्सल एरिया जो है उनकी जो cut off की वीडियो मिल जाएगी और फीमेल्स की cut off की वीडियो मिल जाएगी। इसके अलावा अगर आपके पर्सनली आप कोई सवाल या अपने नंबर क्या है आपका, कितना मेरा सिलेक्शन होगा या नहीं, ये पूछना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में आप अपना कमेंट जरूर छोड़ दे दीजिएगा। साथ में जो वीडियो है इसको शेयर कर दीजिएगा। Thank you so much, नमस्कार।